तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे वीडियो में। आज ये जो आपके सामने एक डिज़ाइन बनी हुई है, क्या ये डिज़ाइन टाइल्स है या फिर ये टेक्सचर है या फिर ये कलर में बनाई हुई है, इन सभी सवालों का जवाब जानने के लिए आप देखते रहिए मेरे वीडियो को। और ये जो डिज़ाइन है ये इन बॉक्स में है बंद। Flex Stone आईएनसी एक कंपनी है जिसका ये बॉक्स है। क्वार्टो स्टोन इस पर लिखा हुआ है और 7.11 स्क्वायर फीट एक बॉक्स से काम हो सकता है दीवार पे। तो चलिए अब इन बॉक्स को करते हैं ओपन और देखते हैं आखिर है क्या इन बॉक्स में। ये कर लिया है आपके सामने बॉक्स ओपन और अभी देखते हैं इस बॉक्स में से क्या निकलता है। इस बॉक्स में से मेरे को तो ऐसा लग रहा है कि ये टाइल्स है, पर ये टाइल्स अपने सिरामिक भी टाइल्स नहीं है और विट्रीफाइड टाइल्स भी नहीं है। ये टाइल्स लाइमस्टोन और मार्बल की मिक्सिंग की बनी हुई है और ये मैं सिर्फ एक अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि ये टाइल्स लाइमस्टोन और मार्बल मिक्सिंग की बनी हुई है। बाकी इसकी मटेरियल का कंपोजिशन मेरे को पता नहीं है। मैंने सर्च करने की भी कोशिश की लेकिन मेरे को पता नहीं चल पाया है। अभी देखिए ये टाइल्स इसमें से निकाल ली गई है और इसमें ख़ास बात एक बॉक्स में ये है कि इसमें आठ टाइल्स निकल रही है और हर एक दो टाइल्स की डिज़ाइन अलग-अलग है। एक बॉक्स में 7.11 स्क्वायर फीट काम हो सकता है जो मैंने आपको पहले ही बताया है। और चार प्रकार की डिज़ाइन की टाइल निकली है। एक फ्लावर वाली टाइल्स है और एक हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइनिंग की मिक्सिंग टाइल्स है और एक टाइल्स में डायगोनल लाइनिंग बनी हुई है। दूसरी में भी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मिक्सिंग टाइल है, लेकिन उसकी जो डिज़ाइन है वो कम हाईलाइट की हुई है। और ये देखिए आपके सामने चार प्रकार की जो डिज़ाइन टाइल्स इस बॉक्स में से निकली है वो सभी है। तो शुरू करते हैं टाइल्स लगाना। टाइल्स लगाने से पहले ये जो एक केमिकल है इसको एक साफ तगारे में डाल लिया जाता है। ये प्राइमर है जो अपनी वॉल पे टाइल्स लगाने से पहले अप्लाई किया जाएगा, ताकि टाइल्स और एक केमिकल दूसरा मैं और बताऊंगा आपको, जो वॉल और टाइल्स के बीच में एक बॉन्डिंग का काम करेगा। इस केमिकल से दीवार पे पहले प्राइमिंग की जाएगी।
प्राइमिंग इसलिए करते हैं ताकि दीवार पे धूल मिट्टी वगैरह हो वो हट जाए और जो अपनी वॉल है वो टाइल्स के साथ में अच्छे से बॉन्डिंग बना ले, इसलिए हम ये प्राइमिंग करते हैं। तो दोस्तों, जब तक ये मिस्त्री अपना काम कर रहा है तब तक आप अपना काम कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे जो नए आने वाले वीडियो हैं, जो नई नई डिज़ाइन और टेक्नोलॉजी कंस्ट्रक्शन लाइन में आएगी वो आप देख सकें। चलो शुरू करते हैं टाइल्स लगाना। टाइल्स लगाने से पहले एक केमिकल है ए के फिक्स का पॉलीरेथेन एडेजिव, जो कि वाइट कलर का आता है। ये टाइल्स की बैक साइड पे अप्लाई किया जाएगा और इसी से हम टाइल्स को दीवार पे लगाएंगे, बिना किसी सीमेंट मोर्टार के, बिना किसी वाटर के, बिना किसी पानी मिलाए हुए डायरेक्ट ये सिलिकॉन अप्लाई किया जाएगा टाइल्स पे। ये टाइल्स पे सिलिकॉन बैक साइड पे लगा दिया गया है और टाइल्स की बैक साइड रफ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। टाइल्स की बैक साइड रफ होने के फ़ायदा यह होता है कि यह केमिकल के साथ में अच्छे से बॉन्डिंग कर लेता है। और ये आप देख सकते हैं सिलिकॉन लगाने के बाद में थोड़ी सी टाइल्स को टपका दिया जाता है ताकि केमिकल अच्छे से पीछे की साइड फैल जाए। और इस प्रकार हम सभी टाइल्स को सिलिकॉन से एक एक करके लगा देते हैं। इस डिज़ाइन में कुछ ध्यान रखने योग्य वाली बातें भी है जो मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये डिज़ाइन ऐसे नहीं है कि अल्टरनेट हर जैसे टाइल्स लगा दिए, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और उसके बाद में ये देखिए, ये Flex Stone का एक केमिकल है, इसको कैसे अप्लाई किया जाता है वो भी हम देखेंगे और कहाँ अप्लाई किया जाता है। इसको एक तगारे में डाल लिया जाता है और ये कि ये वाइट कलर का केमिकल है। जब अपनी सभी टाइल्स लग जाती है उसके बाद में ब्रश से सभी टाइल्स के ऊपर इस केमिकल को अप्लाई किया जाता है ताकि जो टाइल्स के जॉइंट हैं उनमें यह केमिकल अच्छे से फिल हो जाए और टाइल्स के जॉइंट को अच्छे से बॉन्डिंग बना ले टाइल्स के जॉइंट के साथ में। और इस केमिकल से थोड़ी सी टाइल्स पे चमक भी आती है। ये केमिकल अप्लाई होने के बाद में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें क्या चीज़ें ध्यान रखी हुई है। अब देखिए, जैसे ये डिज़ाइन बनी हुई है और चार प्रकार की डिज़ाइन की टाइल्स है, लेकिन इसमें जो ख़ास बात है, एक डिज़ाइन की टाइल्स के आसपास में कोई दूसरी सेम वही डिज़ाइन की टाइल्स उसके पास में नहीं लगाई हुई है। ये देखिए, जैसे फ्लावर की डिज़ाइन है तो उसके पास में कोई सेम वही डिज़ाइन की टाइल्स नहीं लगाई हुई है। इसी प्रकार जो अपने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मिक्सिंग की है उसके पास में सेम वही डिज़ाइन की टाइल्स उसके पास में नहीं लगाई हुई है।
और इस प्रकार ये सभी टाइल्स की डिज़ाइन बनाई हुई है। ये दोस्तों Flex Stone कंपनी की एक टेक्सचर डिज़ाइन है, जो Flex Stone कंपनी आपके लिविंग रूम, बेडरूम तथा पूजा घर में ऐसी डिज़ाइन बनाती है, उसकी ये डिज़ाइन है। तो दोस्तों मैंने आपको पूरी इस वॉल डिज़ाइन के बारे में डिटेल से जानकारी दी है। और भी ऐसी नई नई डिज़ाइन में आपको कंस्ट्रक्शन लाइन में जो आएगी वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Thank you.